बुजुर्गों ने बताए घर में बरकत लाने के कुछ खास उपाय। अक्सर जीवन में ऐसी परिस्थितियाँ आ जाती हैं जब व्यक्ति को लगता है कि उसका जीवन रुक गया है। तमाम कोशिशों के बाद भी घर में सुख समृद्धि नहीं आती है। अगर आपकी भी कुछ ऐसी हालत है तो आपको घर में बरकत लाने के लिए ये उपाय करने चाहिए। नंबर एक, लक्ष्मी देवी की तस्वीर या मूर्ति। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर के उत्तर दिशा में लक्ष्मी देवी की ऐसी तस्वीर या मूर्ति होनी चाहिए जिसमें देवी लक्ष्मी कमल पर विराजमान हो और वह सोने के सिक्के गिरा रही हो, क्योंकि लक्ष्मी को धन की देवी के रूप में माना जाता है। इस तस्वीर को लगाने से घर में सुख समृद्धि आएगी और धन की कमी दूर होगी। नंबर दो, दान पुण्य करें। शास्त्रों में दान को प्रथम स्थान दिया गया है। ऐसे में अगर आपने अभी तक कभी दान नहीं किया है तो तुरंत दान पुण्य करना शुरू कर दें। कहा जाता है आप जितना दान देंगे उससे कई गुना ज़्यादा आपको मिलेगा। नंबर तीन, नमक करे नकारात्मक ऊर्जा दूर। नमक की यह विशेषता है कि यह नकारात्मक ऊर्जा को अवशोषित करता है। जिस घर में समुद्री नमक का पोछा लगाया जाता है वहाँ की सारी नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाती है। उस घर में माता लक्ष्मी का भी वास होता है। नंबर चार, गाय की सेवा करें। हिंदू धर्म में गाय को देवी माँ का दर्जा दिया जाता है। गाय के अंगों में देवी देवताओं का निवास है। सुबह की पहली रोटी गुड़ के साथ गाय को खिलाएं। गौ सेवा से दुख दुर्भाग्य दूर होता है और घर में सुख समृद्धि आती है। नंबर पाँच, प्रवेश दीवार। प्रवेश द्वार पर गणेश जी का चित्र लगाना ना भूलें। घर के प्रवेश द्वार के सामने खाली दीवार अकेलेपन का संकेत दे सकती है। आप देवता को वहां स्थापित करके अपने घर में खुशियां और सुख समृद्धि ला सकते हैं। नंबर छः, घर में रहे लक्ष्मी का वास। घर में हमेशा लक्ष्मी का वास बनाए रखने के लिए करें ये उपाय। जहां आप घर में पैसा रखते हैं वहां लाल कपड़ा बिछाकर एक पोटली में साबुत चावल भरकर रख दें। इससे मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। नंबर सात, कपूर का इस्तेमाल करें। घर में पूजा करते समय कपूर का इस्तेमाल करें। कपूर से घर की नेगेटिव एनर्जी खत्म हो जाती है और धन की भी बरसात होती है। नंबर आठ, टूटी हुई चीज़ों को त्यागें। घर में टूटी फूटी चीज़ें रखने से परहेज करें, चाहे वह शीशा हो या खिड़की या फिर फर्नीचर। टूटे हुए सामान को जल्द से जल्द फेंक दें। टूटी हुई चीज़ें सकारात्मक ऊर्जा के प्रवाह को रोकती हैं। यदि आप घर बनाते समय किसी पुरानी और कीमती चीज़ को तोड़ते या क्षतिग्रस्त करते हैं तो उसे अंदर ना लाएं, क्योंकि इससे परिवार की वृद्धि और समृद्धि में मदद नहीं मिलेगी।
नंबर नौ, घर में सुख समृद्धि लाने के लिए करें ये उपाय। अपने घर में सुख समृद्धि, धन और शांति लाने के लिए पीपल की जड़ों को पानी दें। इसके लिए एक पात्र लें, उसमें पानी, घी, दूध और चीनी मिलाकर पीपल की जड़ों में डाल दें। इससे घर में लक्ष्मी का वास होता है। नंबर दस, देवताओं को करें प्रसन्न। ऋषि मुनियों का मानना है कि आप कितना भी कमा लें, लेकिन देवता प्रसन्न नहीं होने पर आपकी कमाई में बरकत नहीं होगी। इसलिए कहा जाता है कि खाना बनाने के बाद सबसे पहले खाने के कुछ अंश को आग में डाल दें। इसे आग में डालने से यह क्षय हो जाता है और देवताओं तक पहुंच जाता है। शास्त्रों में ये भी कहा गया है कि भोजन हमेशा शुद्ध होना चाहिए। खाना बनाना भी यज्ञ के समान है, इसलिए भोजन स्नान और ध्यान के बाद ही बनाना चाहिए। इन बातों का रखें खास ध्यान। इन समस्त उपायों की कुछ ध्यान रखने योग्य खास बातें भी हैं, जो मान्यता के अनुसार इस प्रकार हैं। नंबर एक, एक ही समय में किन्हीं दो उपायों का प्रयोग ना करें। एक ही समय में दोनों उपायों को करने से परिणाम नहीं मिलता है। नंबर दो, एक दिन में केवल एक ही उपाय का प्रयोग करें। नंबर तीन, सूर्योदय के बाद और सूर्यास्त से पहले ही उपाय करें। नंबर चार, यदि संभव हो तो यह उपाय शुक्ल पक्ष में ही करने चाहिए। नंबर पाँच, इन उपायों को पूरे मन और श्रद्धा से करें, तभी आपको लाभ मिलेगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।